भाई साहब आज बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। कितने दिन बाद हम लोग मूवी देखने आए हैं।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, मुझे लगता है पिछली बार हमने दो साल पहले कोई मूवी देखी थी।
हाँ उसके बाद तो ये हमें कहीं ले ही नहीं गए।
अरे फ्रैंकलिन भैया आपको पता है क्या, मैं जिंदगी में पहली बार थिएटर में आया हूँ।
क्या बात कर रहा है मिंचन, इससे पहले तूने कभी थिएटर में मूवी नहीं देखी?
अरे थिएटर को छोड़ो, हमारे गांव में तो टीवी भी एक ही जन के घर पर था, हम सब मिलके उसमें रामायण देखते थे।
रामायण तो मैंने भी बहुत देखा है बचपन में, क्या मजा आता था। अभी चलो जल्दी से जाके अपनी सीट देख लेते हैं, क्योंकि कुछ ही देर में यहाँ पर अंधेरा हो जाएगा, उसके बाद सीट बहुत मुश्किल से मिलती है।
अरे पर कौन सी सीट है?
अपना पी वन में थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन है। अब यार किसका कॉल आ रहा है? सर वो भी इस टाइम पर। हेलो फ्रैंकलिन, तुम जल्दी से रेडी होके पुलिस स्टेशन आओ। हाँ पर क्या हो गया, आज तो छुट्टी का दिन है। इस काम में कोई छुट्टी नहीं होती, जल्दी से पहुंचो। अच्छा ठीक है। shinchan, चॉप, मिंचन मुझे माफ कर देना, पर आज हम लोग मूवी नहीं देख पाएंगे।
अरे पर क्यों?
क्योंकि सर ने हमें तुरंत पुलिस स्टेशन बुलाया है।
अरे यार मैं पहली बार मूवी देखने आया था। अरे यार आप हमेशा ही ऐसा करते हो, पता नहीं हम लोग कभी चैन से कुछ कर पाएंगे या नहीं।
अच्छा ठीक है चल तू ही बता मैं क्या करूं, सर को मना कर दूं? और वैसे भी बस मुझे अकेले को नहीं बुलाया है, तुम दोनों भी तो मेरे साथ चलोगे ना।
अरे क्यों, ये क्या बात हो गई?
क्योंकि मेरे साथ साथ पुलिस की ड्यूटी तुमने भी ज्वाइन करी हुई है, तो ये तुम्हारा भी फर्ज बनता है।
इसका मतलब हो गई छुट्टी बर्बाद।
ऐसा नहीं बोलते, अपना काम ही ऐसा है, कभी कभी तो आधी रात को भी जाना पड़ता है। वो तो शुक्र मना कि ये वाला दिन अभी तक आया नहीं है। वैसे एक बात बताओ, आपने तो कहा था कि आपको पुलिस स्टेशन जाना है, फिर ये घर की तरफ गाड़ी क्यों ले रहे हो? अरे तो यूनिफॉर्म नहीं पहनूंगा क्या, ऐसे ही चला जाऊं? अरे अर्जेंट काम हो तो जाना भी पड़ता है। नहीं रे, सर ने बोला है कि तैयार होकर ही आना, तुझे नहीं पता वो कितने खड़ूस है, तुरंत सुना देंगे।
अरे हाँ वैसे भी घर पर चलना ही था, मुझे बहुत तेज भूख लगी है, बिना कुछ खाए मैं ड्यूटी पर नहीं जाऊंगा। और वैसे भी फ्रैंकलिन भैया एकदम सही बोल रहे हैं, किसी भी जगह तैयार होकर ही जाना चाहिए।
वाह क्या ज्ञान की बात बोली है मिंचन।
ओ भाई साहब टकरा गई।
तो थोड़ा ध्यान रखा करो ना।
अरे क्या कर रहे हो, बार बार क्यों ठोक रहे हो इसे?
अरे तो ये इतना स्लो चला रहा था, आगे ही नहीं बढ़ रहा था, मैं क्या करूं? ये उसकी गलती है, मेरी गलती नहीं थी।
अरे छोड़ो ना फ्रैंकलिन भैया, जाने दो, जो गलती हो गई है हो गई।
हाँ मिंचन, जो गलती हो गई है वो तो हो ही गई होगी ना, उसे अब कैसे सुधारूं? अगर मैं वहां पर रुक जाता ना तो वो हमसे पैसे वसूलता गाड़ी रिपेयरिंग के।
अरे फ्रैंकलिन भैया मुझे बहुत तेज भूख लगी है, जल्दी से कुछ बना दो ना।
अरे खाना तो मैं बना दूंगा, पहले तुम दोनों जाके तैयार होकर आ जाओ, तब तक नाश्ता भी रेडी हो जाएगा। अरे तो मैं अकेला घर पर क्या करूंगा, मुझे तो थिएटर में ही छोड़ देते।
क्यों?
तू फिर वहां से अकेला आता? नहीं आप लोग आते ना मुझे लेने। तो अब तू पागल है क्या, सर ने अर्जेंट बुलाया है, अब पता नहीं हम लोग का कितना देर का काम हो, हम लोग टाइम पर नहीं पहुंच पाए तो तू तो अकेला आ नहीं सकता। अरे क्या यार, आप लोगों की वजह से मेरा भी मजा किरकिरा हो गया। हाँ ठीक है चल अब सब लोग तैयार हो जाओ, मैं नाश्ता बना रहा हूँ।
अरे फ्रैंकलिन भैया हम तो रेडी भी हो गए, अभी तक आपका नाश्ता बन ही रहा है, जो करना है जल्दी करो ना, वरना सर हमें बहुत चिल्लाएंगे। अरे हाँ shinchan भैया आप एकदम सही बोल रही हो, क्या पता हमारे वजह से काम अटका हुआ हो। अरे मैं तो हमेशा सही बोलता हूँ, ये फ्रैंकलिन भैया मेरी बात ही नहीं मानते, देखो ना अभी भी लगे हुए हैं।
तुम लोगों को ही नाश्ता करना था ना, अब रहो खड़े यहाँ पर। चलो बच्चों नाश्ता भी रेडी है, मैंने तो कर भी लिया है, तुम लोग भी फटाफट कर लो, फिर यहाँ से निकलते हैं। अरे अब क्या नाश्ता करोगे, बहुत लेट हो गया है, देखना सर आपको पक्का चिल्लाएंगे।
अरे नहीं सर को बोल देना आपकी हम लोग किसी काम में फंस गए थे।
नहीं रे मिंचन, वो झूठ जल्दी पकड़ लेते हैं, उन्हें तुरंत पता चल जाएगा कि मैं बहाना बना रहा हूँ।
तो फिर हम लोग क्या करें, नाश्ता करें या नहीं करें?
या तो नाश्ता साथ में ले लो या फिर जल्दी जल्दी जाकर करो।
एक काम करो, साथ में ले लो, गाड़ी में खा लेना।
हाँ ये भी ठीक है, चलो नाश्ता उठाओ अपना अपना और जल्दी से आ जाओ मेरे पीछे। अब गाड़ी में ही खा लेना। पता नहीं यार ऐसा भी कौन सा काम होगा, पहले जाके तैयार हो जाता हूँ, अभी तो मैं तुरंत ही निकल जाता। चलो गाइस कपड़े वपड़े पहन लिए मैंने, अब लग रहा हूँ ना एकदम हीरो जैसा। अब यार यहाँ से जल्दी जल्दी निकलते हैं। वो लोग कहाँ गए? मैंने उन्हें अपने पीछे आने बोला था। जल्दी से जाके देखता हूँ कहीं गाड़ी के यहाँ तो नहीं खड़े। हाँ बाहर ही खड़े हैं। नाश्ता नहीं लिया तुम लोगों ने?
अरे आपने तैयार होने में इतना टाइम लगाया कि हम लोग ने यहीं पर खा लिया।
तो थोड़ा धीरे बोल भाई, तू तो रैप करने लग गया।
अरे नहीं फ्रैंकलिन भैया, shinchan भैया का मतलब था कि हम लोग ने नाश्ता कर लिया है।
अरे मुझे समझा, मैंने बस बोला कि थोड़ा धीरे बोल।
चलो थोड़ी सी तो डांट पड़ी तुम्हें।
मैंने डांटा नहीं है मिंचन को, बस समझाया है कि मुझे पता चल गया। छोड़ो जाने दो, आके गाड़ी में बैठो, तुम लोगों से बहस करके कोई मतलब ही नहीं है।
वैसे आपको क्या लगता है कि क्या काम होगा?
वो पता होता मुझे तो मैं सीधा काम ही कर देता ना, पुलिस स्टेशन क्यों जाता?
अरे हाँ ये बात भी है, ये तो मैंने सोचा ही नहीं।
तो अब तेरा काम है ना घर पे हगना है तो वही कर, ज्यादा दिमाग मत लगा, क्योंकि जब भी लगाता है कुछ गलत ही लगाता है।
अरे बापरी, फ्रैंकलिन भैया ने तो तुमको ट्रोल कर दिया।
क्या कुछ भी बोल रहा है बे?
अरे अभी छोड़ो और गाड़ी चलाने पे ध्यान दो, वरना पिछली बार जैसे दो बार ठुके थे ना, वैसा इस बार भी होगा। गाड़ी चलानी तो आती नहीं है बराबर और बड़ी बड़ी बातें करते हो, पता नहीं आप पुलिस में ज्वाइन कैसे हो गए।
मैं अपनी मेहनत से हुआ पूरी ट्रेनिंग करके, तेरी तरह घर पे पड़ा नहीं रहता खाली आलसी।
अरे वाह एक और शर्ट।
मैं आलसी नहीं हूँ।
हाँ ठीक है चल अभी चुप, किसी का फोन आ रहा है। अरे सर का ही फोन है।
फ्रैंकलिन तुम कर क्या रहे हो, अभी तक पहुंचे क्यों नहीं?
अरे सर वो मैं थोड़ा ट्रैफिक में फंस गया था।
पर आज तो संडे है, आज का एक ट्रैफिक, किसी का भी ऑफिस नहीं होता।
क्यों नहीं होता, मेरा है ना, मैं आ रहा हूँ ना।
वो तुम्हारी ड्यूटी है, जल्दी पहुंचो अभी फटाफट।
आ सर आ रहा हूँ, माफ कर देना प्लीज, थोड़ी सी देर हो गई यार।
तुमने मुझे यार कहा?
अरे नहीं नहीं, मतलब कि सर, सर भाई साहब मैं क्या कर रहा था, मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था, इतना हड़बड़ा कैसे गया मैं?
क्योंकि आप एक नंबर के फट्टू हो, आप में हिम्मत नहीं कि आप सर को जवाब दे सको।
हाँ तो चौप हिम्मत होनी भी नहीं चाहिए, वो मेरे सर है, मैं उन्हें उल्टा जवाब दूंगा तो बचा ही क्या फिर।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया एकदम सही बोल रहे हैं चौप भैया, आपको भी फ्रैंकलिन भैया को जवाब नहीं देना चाहिए, वो भी आपसे बड़े हैं।
सीख सीख चौप कुछ सीख।
मुझे पता ही था कि ये वाला डायलॉग आएगा ही आएगा।
अब जो सच है वो तो बोलना पड़ेगा ना, झूठ थोड़ी ना बोलूंगा मैं। वो है अच्छा बच्चा तो है।
हाँ हम लोग ही तो बुरे बच्चे हैं, सारे अच्छे गुण तो मिंचन में ही भरे हैं।
नहीं मेरा मतलब वो नहीं है।
अरे नहीं नहीं आपका मतलब यही है।
अरे वो जो बोलता है मैं बस उसको उस पर शाबाशी देता हूँ, अलग से कोई तारीफ नहीं की। और अभी मुंह बंद रखना, हम लोग पहुंच गए, वैसे डांट पड़ने वाली है। चलो यार गाइस चलते हैं अंदर फटाफट। जय हिंद सर।
फ्रैंकलिन तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया है? मैंने तुम्हें दो घंटे पहले कॉल किया था।
नहीं तो दो घंटे कैसे हो गए?
जरा अपना फोन चेक करो।
एक मिनट।
अरे फ्रैंकलिन भैया सच्ची में दो घंटे हो गए हैं।
अच्छा आ, वो वो चॉप ने थोड़ा लेट करवा दिया, उसने पूरे घर में पॉटी कर दी थी।
अरे क्या कुछ भी बोल रहे हो?
चुप ना चॉप। सर आप बताइए क्या काम है?
तुम्हें तो पता ही होगा चंद्रयान लॉन्च होने वाला है, पर यहाँ पर एक बहुत बड़ी दिक्कत आ गई है।
लॉन्चिंग में कोई दिक्कत आई है?
नहीं, पर उसे लॉन्च करने के लिए हमें फ्यूल चाहिए।
हाँ तो इसमें बड़ी बात क्या है, मैं समझा नहीं।
दरअसल पूरे शहर में कहीं पर भी एक फ्यूल की बूंद नहीं बची है, किसी ने तो सारा फ्यूल चोरी कर लिया है।
क्या बात कर रहे हो, पर ऐसा कौन करेगा?
हमें पता चला है कि ये काम एक माफिया का है जो दूसरे देश वालों के साथ मिला हुआ है। वो लोग नहीं चाहते कि हमारा चंद्रयान यहाँ से लॉन्च करे।
तो अभी हम लोग क्या करेंगे?
तुम्हें जाकर उनको पकड़ना होगा और हमें फ्यूल लाकर देना होगा ताकि हम लोग लॉन्च कर सके। मैं तुम्हें एक लोकेशन देता हूँ, वो लोग शायद वहीं पर होने चाहिए। अभी भी उनका सारा फ्यूल वहाँ पर पहुँचा नहीं है, तुम्हें उन्हें ढूंढ के उनका पीछा करना होगा।
अरे ये काम तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल है।
तो सर ये बात तो आप पहले भी बता सकते थे ना। मैं तुम्हें अभी बताता हूँ कि मैंने क्यों नहीं बताया। यहाँ पर आ जाओ, मैं तुम्हें सीसीटीवी फुटेज दिखाता हूँ कि वो लोग अभी कहाँ से निकले हैं और कहाँ को जा रहे हैं।
समझा चॉप, सर ऐसे कुछ नहीं बोलते। अब आ जाओ यहाँ पर, जाकर देखते हैं ये क्या बताना चाहते हैं हमें। हाँ बोलिए सर, मत, मतलब दिखाइए सर।
ये देखो, ये लोग ट्रक लेके यहाँ से निकले हैं और जहाँ तक हमारा अनुमान है ये लोग आगे से तो यू टर्न लेंगे नहीं, ये लोग विलेज साइड जा रहे हैं। तुम्हें जल्दी जाके उनका पीछा करना होगा, इससे पहले वो सब रफू चक्कर हो जाए। ये लोग पक्का इस फ्यूल को कहीं पर बेच रहे हैं। देखो तुम्हें जो करना है जल्दी करना होगा, क्योंकि चंद्रयान के लॉन्च का टाइम नजदीक आते जा रहा है और ये हमारी ड्यूटी है कि हम इसे पूरा करें।
सर ये देश का सवाल है, मैं क्यों नहीं करूंगा, अपनी पूरी जान लगा दूंगा उन्हें ढूंढने में।
ये हुई ना बात, चलो अब जाओ जल्दी से, और याद रखना कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, इसमें बिल्कुल भी माफी नहीं मिलेगी तुम्हें।
सर आप चिंता मत कीजिए, मैं ऐसा कोई काम करूंगा ही नहीं। अगर मुझसे नहीं होगा तो मैं पहले आपको फोन करके बता दूंगा।
मुझे फोन नहीं आना चाहिए, ये बात अपने दिमाग में डाल दो। तुम्हें ये काम करना है और करना ही है।
अच्छा ठीक है सर, जैसे आप कहे।
तो जाओ जवान और दिखा दो कि पुलिस क्या चीज है, हमारे रहते हुए कुछ गलत नहीं हो सकता है।
ये बात सर आपने एकदम सही बोली, मैं हमारा नाम डूबने नहीं दूंगा। वो फ्यूल मैं ढूंढ के रहूंगा, वो टैंकर जहां कहीं पर भी हो मैं सारे के सारे वापस लाऊंगा। चलो यार गाइस अब चलते हैं यहाँ से, पता नहीं आगे क्या होगा। shinchan मिनचैन चॉप तैयार हो, ये मिशन बहुत ज्यादा बड़ा है, हमारे देश का सवाल है। चलो आ जाओ मेरे पीछे, हमें कैसे भी करके वो टैंकर्स ढूंढने होंगे, वो भी जल्दी से जल्दी। फटाफट गाड़ी में बैठते गाइस, तो चलो अब चलते हैं।
फटाफट चालू करो।
एक बार बस वो फ्यूल टैंक मिल जाए, उसके बाद उस माफिया की ऐसी खटिया खड़ी करूंगा ना उसने कभी सोचा नहीं होगा। ऐसे कामों के बीच में तो नहीं आना चाहिए।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया आपने एकदम सही कहा, वो लोग पक्का बहुत बुरे होंगे।
हाँ मिंचन बुरे होंगे तभी ऐसा काम कर रहे हैं ना, अच्छे होते थोड़ी ना करते, सब तेरी तरह तो हो नहीं सकते।
अरे फ्रैंकलिन भैया मुझे समझ ही नहीं आया, आपने मेरी तारीफ की है या फिर मुझे टोंट मारा है?
अरे बेवकूफ, तुम्हें टोंट मारा है।
टॉप लैंग्वेज।
हाँ मतलब के फ्रैंकलिन भैया तुम्हें टोंट मार रहे थे।
फिर मेरी कोई गलती ही रही होगी, वरना फ्रैंकलिन भैया मुझे थोड़ी ना ऐसा बोलेंगे।
ओ, तुम ऐसे बात करते तो मुझे बहुत ज्यादा चिढ़ होती है।
आ, मतलब चॉप थोड़ा शांत हो जाए यार, बच्चा है अभी वो।
इसे थोड़ा मस्ती करना सिखाओ, इतना अच्छा मुझसे हजम नहीं हो रहा है।
तू भड़क क्यों रहा है भाई, जितना गुस्सा है ना उन माफिया पे निकाल देना, यहाँ पर मत निकाल।
हाँ ठीक है।
एक तो पता नहीं तुम दोनों कब अच्छे दोस्त बनोगे, आए तब से बहस हो ही रही है, एक दिन भी बिना बहस के नहीं जाता है।
तो इसको समझा के रख दो।
अरे पर चॉप भैया मुझे क्या समझाना है?
ओ ये देखो फिर से।
मुझसे इतना अच्छे से बात मत करो, मुझे पता है तुम नाटक करते हो।
अरे नहीं चॉप भैया, मैं नाटक क्यों करूंगा, मैं ऐसा ही हूँ।
चॉप वो एकदम सही बोल रहा है, मिंचन ऐसा ही है। ओ भाई साहब क्या टकराई है।
आप मिंचन की तारीफ में कम और गाड़ी चलाने पे ज्यादा ध्यान दो, कहीं भी ठोक रहे हो सुबह से।
अब यार ये गलत है, तू मुझ पर क्यों भड़क रहा है? मैंने क्या किया?
मुझे लगता है आप हमारी जान लेने के बाद ही मानोगे। एक्सीडेंट हो गया तो आपको पता नहीं है, नजर हटी दुर्घटना घटी।
नहीं ये मुझे अच्छे से पता है, इसलिए सामने देखो सब लोग, यही वो फ्यूल टैंक है जिसकी सीसीटीवी फुटेज सर ने दिखाई थी। हमें बस इसका पीछा करना और पता करना कि ये कहाँ पर जा रहा है।
फिलहाल तो सीधे ही जा रहा है।
चौप यार फिर बोलता है मैं तुझे डांटता हूँ, मैं अंधा हूँ क्या? मेरे बोलने का मतलब ये जाना कहाँ पर चाहता है, कहाँ पर जाके रुकेगा, तभी हमें इसके अड्डे का पता चलेगा ना, फिर ही हम उन्हें पकड़ पाएंगे।
अरे हाँ, ये दिमाग तो मैंने लगाया ही नहीं।
होना भी तो चाहिए ना चौप, वहां तो भूसा भरा पड़ा है।
ये क्या बात हो गई, ये बहुत ही गलत बोल रहे हो आप।
अभी चुप रह, देख उसने टर्न ले लिया है।
अरे यार जब भी मैं कुछ बोलने जाता हूँ आप चुप करवा देते हो, ये बहुत गलत है।
हाँ तो क्या बोलूं, तेरे से बात करता रहूं, उसे नजर हटा दूं? तू देख रहा है यहाँ पर कितने सारे टैंक्स है। गाड़ी को यहीं पर रोक देते हैं, जल्दी जल्दी उतरो सब लोग, जाकर नजर रखते हैं। भाई साहब यहाँ पर आखिर में चल क्या रहा है? ओहो हो हो, यहाँ तो बहुत सारे गुंडे यार, और इतने सारे फ्यूल टैंक, लगता है पूरे शहर का फ्यूल यहीं पर है। और जरा वहां पर तो देखो पक्का या कोई डील चल रही है, दो माफिया की टीम है।
अरे अभी हम लोग क्या करेंगे, मुझे तो डर लग रहा है।
देखो जो करना आगे मैं करूंगा, तुम लोग यहीं पर रहोगे। थोड़ी सी भी मस्ती मजाक नहीं होनी चाहिए वरना उन्हें पता चल जाएगा। गाइस यार मुझे थोड़ा और नजदीक जाके देखना होगा।
अरे पागल हो क्या, नजदीक जाओगे तो पकड़े जाओगे।
हाँ वैसे यहाँ से भी दिख रहा है, देख दो टीम दिख रही है, मुझे लगता है एक खरीदने वाला है और एक बेचने वाला है। है तो दोनों के दोनों ही माफिया। एक को तो मैंने देखा हुआ है पहले भी, वो मोटे वाले को। देखो मुझे जाके ना इन सबको सलटाना पड़ेगा।
अब ये कैसी लैंग्वेज है?
मतलब कि सबको निपटाना पड़ेगा। तुम लोग यहीं पर खड़े रहना वरना तुम्हारी जान को खतरा हो सकता है। चलो गाइस फटाफट सबको सलटाते हैं। अरे यार आजकल मैं क्या सीख रहा हूँ, मतलब कि सबको निपटाते हैं। तुम्हारी तो मैं ऐसी की तैसी। यहाँ तो बहुत सारे गुंडे यार, कर तो काफी गलत काम कर रहे थे लोग। बस बस इसको मारता हूँ। अबे यार अब कौन गोली चला रहा है? वो सोते सोते गोली चला रहा था तेरी तो। हाँ नहीं तो देखो गाइस अब यहाँ पर दो माफिया बचे हैं। ए तुम दोनों, तुम दोनों गिरफ्तार किए जाते हो। ये जो गलत काम तुम दोनों कर रहे थे ना, इसके लिए तो तुम्हें कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी। हमारा देश कितनी उन्नतियों को छू रहा है, हम लोग चांद पर जाने की बात कर रहे हैं और तुम लोग इतना गिरा हुआ काम करते हो, शर्म नहीं आती तुम लोगों को?
अरे प्लीज हमें माफ कर दो, हमें जाने दो।
ऐसे कैसे जाने दूंगा? सर को कॉल करता हूँ। हेलो सर, आप जल्दी से बैकअप भिजवा दीजिए, मैंने उन दोनों माफिया को पकड़ लिया है जो लोग फ्यूल की हेरा फेरी कर रहे थे। अब सारा फ्यूल मेरे अंडर में, मैं कुछ ही देर में ये सारा पहुंचा दूंगा वहां पर।
हाँ तुम्हें जो करना है जल्दी करो, साइंटिस्ट तुम्हारा वेट कर रहे हैं, हमारे पास ज्यादा टाइम नहीं है।
सर आप चिंता मत कीजिए, मैं पहुंचा दूंगा। और तुम दोनों सुनो, तुम दोनों की तो बहुत बुरी हालत होने वाली है, यहाँ से हिलने के बारे में सोचना भी मत। चलो गाइस अपन चलते हैं, अभी फाइनली पहुंच गए। जैन सर मुझे माफ कर देना, हमने थोड़ी सी देर कर दी, पर मैं सारा फ्यूल ले आया हूँ, आप जल्दी से इसे फिल कर दीजिए। मुझे इस शानदार मिशन को सक्सेसफुल होते हुए देखना है।
तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, हमने तो उम्मीद हार दी थी, पर अब हम इसे लॉन्च कर सकते हैं और ये सब होने वाला है तुम्हारी वजह से।
सर प्लीज ऐसा बोल के शर्मिंदा मत कीजिए, ये तो मेरा फर्ज था मेरे देश के प्रति। मैं भी चाहता हूँ कि इंडिया का फ्लैग चांद पर हो।
चलो अब तैयार हो जाओ, हम फ्यूल भर के इसे लॉन्च करने ही वाले हैं।
वाह क्या बात है यार, आज तो सामने से देखने मिलेगा।
अरे मैं भी बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ इसके लिए, पता नहीं कब लॉन्च होगा, मुझसे तो रहा ही नहीं जा रहा है। वैसे हमें ये सारा फ्यूल बाकी जगह भी पहुँचाना पड़ेगा।
हाँ पहले यहाँ तो फील कर लेने दो, वो सब बात की बात है।
अरे हाँ मैं तो बस बोल रहा था।
मिंचैन हम सबको पता है कि क्या काम करना है क्या नहीं।
अरे कभी कभी तो मुझे लगता है कि चॉप सही बोलता है। तुम कितना अच्छे बनते हो मिंचन, मेरी तरह थोड़े शरारती हो जाओ, लोग तुम्हें पसंद करेंगे।
पर मुझे मिंचन वैसे भी पसंद है, अच्छा है कि कम शरारत करता है, तेरी तरह नहीं है।
अरे मेरी तरह बनना कोई खाने का काम थोड़ी है, बहुत ज्यादा मेहनत जाती है इसमें, मस्ती ऐसे ही नहीं हो जाती।
काश के इतना दिमाग तू स्कूल में लगा रहा होता।
ये बच्चा बहुत शरारती लगता है। चलो अब सब लोग तैयार हो जाओ, मैंने फ्यूल फिल करवाने के लिए बोल दिया है, प्रोग्रामिंग भी शुरू हो गई है, हम कुछ ही देर में लॉन्च करने वाले हैं।
हाँ सर मैं तो यहीं पर खड़ा हूँ, कब से इसी चीज का वेट कर रहा हूँ। आज मैं कहीं नहीं जा रहा, भले कोई भी काम आ जाए, इसे तो मैं देख के रहूंगा।
हाँ हाँ हमें भी देखना है।
अरे हाँ मुझे भी देखना है। अरे ये क्या बात हो गई, तुम दोनों को देखना है तो मुझे भी तो देखना है। सब लोग अलग अलग क्यों बोल रहे हो, सीधा बोल दो ना हमें देखना है।
चलो गाइस ये सब शुरू होने ही वाला है, बस काउंटडाउन शुरू कर दो। थ्री टू वन और ये फाइनली हम लोगों ने सक्सेसफुल लॉन्च कर ही दिया।
अरे देख रहे हो थोड़ी देर में तो वो दिखना भी बंद हो जाएगा।
हाँ तो वो काफी ऊपर जाने वाला है, हमें चांद तक जाना है, इतना तो अपनी आंखों से नहीं देख पाएगा।
हाँ ये बात भी सही है।
चलो गाइस चंद्रयान तो लॉन्च हो चुका है और हमने झंडा भी लहरा दिया है, और मुझे भी पता है और आप सबको भी पता है कि हम लोग ये चीज अचीव कर लेंगे। देखो मुझे तो अपने देश पर बहुत गर्व है, पर क्या आपको भी है? अगर है तो कमेंट में लिखो जय हिंद। और आपको और पूरे देश को बहुत बहुत बधाई, हमने मून पर सॉफ्ट लैंडिंग कर ली है। Chandrayaan 3 successfully inserted into the lunar orbit. इसी के साथ इंडिया ने इतिहास रच दिया है, क्योंकि मून के इस हिस्से में पहुंचने वाले हम पहले हैं। तो चलिए वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। उसी के साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, और अगर मुझे FOLLOW करना चाहते हो तो मेरी Instagram आईडी स्क्रीन पर आ रही होगी या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। तो चलिए मैं मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद।